आप जब जाते हैं, आप बहुत नो चेक नहीं करते, यानि जो पेसे आपको मिलते हैं, आप उन्हें चेक नहीं कर सकते एक एसा ही मामला जो हैं वो राजोरी के कोट रंका से सामने आया है, जाहां पर फेक करणसी के साथ साथ तीन लोगों को पुलीस ने गिरफ्तार कर लिया है आपको बता दे कि पुलीस को एक जानकारी मिली थी कि कोच रंग का एरिया में जो है कुछ लोग यहीं के रहने वाले जो हैं वो आसपास के निवासी हैं वो फेक करन्सी लेकर जो है वो मार्केट में गूम रहे हैं ता तीनों को गिरफ्तार किया और इनके पास से 4500 की फेक करन्सी मिली पुलीस ने इनके बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंक जानने की कोशिश की किये करन्सी कहां से लेकर आते थे और कहां पर इनको यह करन्सी लेकर जो है वो जाना था तो फिलाल के लिए मैं आपको बता कि कोट रंका में तीन लोग जो है वो फेक करन्सी लेकर घूम रहे हैं और यह बता गया कि यह मार्केट में जाकर जो है वो फेक करन्सी डिस्ट्रिब्यूट कर रहे हैं ताकि असानी से हमारी जो फेक करन्सी है यानि जो नकली नोट है यह मार्केट में चले जाए और आप इक तारीस बड़ा दोहजार चोबिस अंडर सेक्शन 489, बी एन 489, आई पी सी, पुलीस टेशन, कौट रंका, आगे की जानकारी के लिए मैं आपको बता दू, पुलीस ने मामरा दज करते हों, फुर्दर इंवेस्टिकेशन जो है, वो शुरू कर दिये, इन दिनों को अरेस लोग जो हैं, वो यहीं के रहने वाले हैं, यानि कोट रंका के ही रहने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको बता दो, जो पुलीस ने एक्शन लिया था, इसमें एक जो है, वो बुद्दल का रहने वाला है, दूसरे की बात करते हैं, दूसरा भी बुद्दल का रहने वाले ह जोए बिख वे, पुलीस के अब ये कभजें नहीं हैं और पुलीस ने इन के लिँक जाने कोशिश किया ये करंसी कहां से लेकर आए थे आगे इनको करंसी कहां तक पहुंचाने थी यह कहां से लेते थे और कौन इनको ये नखीन लोटों की करंसी जूए वो प्रोवाइड करत प्रदर इनलाओ को भी आनि आपको बता दे कि उसे भी जो एरेस्ट किया गया है उसके साथ-साथ एक और व्यक्ति को रेस्ट किया गया है लेकिन फिलाल के लिए खबर जो है वो बड़ी है कि यहां पर रजोरी के कोट रंका की अगर मैं बात करूँ तो वहां से जो है लोगों को हिरासत में लिया गया क्यूंकि वो जो है फेक करंसी लेकर घूम रहे थे और फेक करंसी की बात करते हैं जहां तक इसका तालुकात है उसकी बात करने कोशिश करते हैं फेक करंसी की आप भी जानते हैं कि मोदी जी ने नोट बंडी की थी नोट बंडी सीले की थी कि यहां पर जो है नकली करंसी को कहीं नकली नोट मार्केट में आते हैं जो लोगों के साथ दोका जाल साजी होती है उसे कहीं नकहीं रोका जा स तो आप बहुत गिनकर किसी को cash दीजेगा, या किसी से cash लीजेगा, ऐसा भी हो सकता है कि कोई आपको fake note थमा दे और बाद में आप किसी को कहने के like नहा हो कि आपके साथ भोखा हो गया है क्योंकि जब आप देखते हैं कि fake note भी जो हैं वो इसी तरह के आजकल आते हैं लेकिन fake note आपको online भी provide हो जाते हैं जो हूँ बहू जो है वो ऐसे ही लगते हैं लेकिन फिलाल के लिए खबर जो है वो राजोरी के कोट रंका से थी कि एक नकली note की currency के साथ तीन लोगों को हिरासत में लिया जो बुधल के रहने वाले थे और साफ तोर पर वो market में घूमने के लिए गए थे और market से कुछ खरीद रहे थे कि इस fake currency को जो है वो market में distribute किया जा सके लेकिन जानने वाली बात ये कि फेक currency जो है वो लाते कहां से थे और फेक currency जो है वो देते किसको थे इस पर जो है वो गहरा अभी भी चिंतन और मन्थन चल रहा है पुलीस ने ये further investigation कर ली है लेकिन पुलीस ने आगे की investigation के लिए FIR जो है वो दर्ज की है और IPC धारा के जो जितना भी बनता था sections जो है वो भी लगाई है इंडियन penal court के मुताविक वो धाराएं भी लगाई है और साथ तोर पर पुलीस का यांपर कहना है कि इन लोगों की बहुत देर से हमें जानकारी मिली थी इसलिए पूरा एक trap बिचाया गया और इस पूरे trap के साथ साथ इन लोगों के लाल के लिए इस खबर को शियर करें जो मों बुलें जो मों बुलें और साथी साथ वीडियो की कमेंड बॉक्स अपती राय रखें और जो मूलेटे न्यूस को लाइक भी कर ले